यालो भाई मावंकित आज वाले वीडियो में भी धमाल मचाने वाले हैं बहुत सारे भाई को कमेंट आ रहा है कि सस्ती बाई के बारे में बताओ हमारा बजट धीला है ऐसी बाई बताओ जिसमें माईलेज भी अच्छा मिल जाए वरांटी भी अच्छा मिले और वो लॉंग सस्ती बाई के बारे में जानेंगे मतलब उनमें पावर भी अच्छा है और साथ ही उनका प्राइज भी कम है और वरांटी वगरा भी उसमें अच्छा खासा है सस्ता का मतलब यह मत सोचना है कि कुछ चीश से आपको कॉम्परमाइस करना पड़ेगा इस लिश्ट को बनाने प्राइज में मिल जाती है इतना कम प्राइज में आपको कोई भी 125 इसी की बाइक नहीं मिलती इंडियन मार्केट में कोई भी नहीं इसमें आपको पावर भी अच्छा खासा मिल जाता है 10.7 भी एच्पी का और 111 निम का टॉर्क है यह गाड़ी आपको 60 तक अराम से आता है तो बेसिक इसमें सारा फीचरस दिया गया है बात करें अगली सबसे सस्ती गाड़ी की तो 9th नमबर पर मैंने रखा है भाई टीबी एसकी स्टार सिटी प्लस को यह 110 एसी की बाइक है यह आपको 74,08 रूपे के एक्षोर्म प्राइज में मिल जाती है इसमें आपको LED Color Option देखने को मिल जाते हैं वराइंटी की बात करते हो तो इस गाड़ी का आप टीबी एस पांट साल 70,000 किलोमेटर तक वराइंटी देता है अस्टेंडर तोर पे यह आपकी पसंद बन सकती है यह जो जानते हैं वही इस गाड़ी को खरीदते हैं खर बात करें अगली गाड पैंसट से और सट के बीच में आपको माइलिज देदेगी इस गाड़ी का करवेट 113 किलो है कलर रॉप्षन की बात करते हो तो लगबग आपको साथ कलर रॉप्षन इसमें मिल जाते हैं यह बी गाड़ी काफी अच्छी है यह स्प्लेंडर वगएर से बीट करती है इसमें आपको फीचर्स के तोर पर इंजन किल स्विच मिल जाता है लंबा स सीट मिल जाता है पीछे आपको ग्रेवल के साथ कैरियर भी जाता है जौला वेगर भी बांच सकते हो यह भी आपकी पसंद बन सकती है अगर आपका बजट ।ीला है है हाला कि प्लैटीना हंडेड भी आती है उसके बारे आके चल के बात करेंगे इसमें आपको पावर देखने को मिलता है 8.48bhp का टॉर्व मिलता है 9.81 नम का यह गाड़ी आपको 70 से 75 के बीच में मैलेज दे देती है अगर आप भगा के चलाओगे तो पैंसर तो आराम से दे अब आते हैं टॉप फाइब में फिप्त नमबर पर मैंने यहां पर रखा है बजाज की सीटी वर्टेट एक्स को यह बहुत ही सच्टे प्राइज में आ जाती है बाई इसमें प्लैटीन वाले ही इंजन डाला गया है इसमें आपको 70 तक मैलेज तो मिली जाता है यह गाड़ी बाई वन अब दी बेस्ट है उनके लिए जो समान वेगराट होते हैं डिलेवरी वेगरा करते हैं दूद वेगरा धोते हैं उनके लिए यह बहुत ही सई गाड़ी है बिल्ड क्वाल्टी भी अच्छा है और पावर भी अच्छा और माईलेज तो पूछो ही मत है और प्राइज मैंने आपको बताई दिया बागी करवेड इस गाड़ी का मातर 99 किलो है इसमें आपको पांच कलर अप्सन मिल जाते हैं बागी तीन साल ब्यारीज किलोमेटर का वराइंटी मिल जाता है और स्टेंडर तोर पे इस गाड़ी में एक ही चीज का कम ही है बागी सब चीज बढ़िया है थोड़ा सा आपको बिल्ड वायल्टी का इस सु देखने को मिलेगा क्योंकि करवेड कम है इससे बेनिफिट भी है आपको मैलेज जादा मिलेगा बाकी सारी गाड़ियों से बागी ठाट नमबर पर मैंने रखा है प्लैडिना हंड्रेड को यह आपको मातर 16650 उर्पे के एक सुरुम मिल जाता है यह जो मैंने आपको प्राइज बता है की कश्टार्ट वेरियंट का है सेल्फ के लिए आपको थोड़ा सा पैसा ज्यादा देना पड़ सकता है बागे सेकंड नमबर पर मैंने आप रखा है टीबियस की असपोर्ट को यह आपको मातर 69,243 उर्पे के एक सुरु का टॉर्क है यह भी गाड़ी कहीं न कहीं आपको 65 से 75 के बीच में माइलेज दे देती है बाकि 110 किलो उसका करवेट है साथ कलर अप्सन मिल जाते है वारांटी की बात करते हो तो टीबियस वाले इस गाड़ी का पांट साल 70,000 किलोमेटर तक वारांटी देते है इसमें भी क हिरो की एचैप हंडड को यह एचैप डिलक्स का ही सरस्तावला नहीं बता होगा मैं बतायता हूं हए दिलक्स वाला ही 178 रुपेmi प्राइज है यह फिर कह सकते हो इसमेंगी संद 491 थी का पावर मिलता है 8.05 लिंग का टॉर्क मिल जाती है ये भी गाड़ी आपको 65 का माईलेज दे देती है 110 किली उसका करवेट है कल रॉप्सन हाला कि इसमें आपको दो ही देखने को मिलता है वरांटी की बात करती है तो ये भी आपको पांट सल पच्छतर एजर किलोमेटर का व होना चाहिए बागे हां जाते जाते एक और सस्ती गाड़ी के बारे में बतायता हूं जो एचे फंडेड से भी सस्ती आती है भाई उसका नाम है टीवी एस एक्सल हंडेड ये गाड़ी आपको 49,990 रुपे के एक सुरूम प्राइज में मिल जाती है ये जो मैंने आपको प मिल जाता है माइलेज भी अच्छा देखने को मिल जाता है और रही बात वरेंटी की तो ये टीवी एस की प्रोड़क्ट आपको 5 सल 70,000 किलोमेटर का वरेंटी मिल जाता है इस गाड़ी को आज की डेड़ में छोटे सहर बड़े सहर हर जगा पसंद किया जा रहा है भाई क् तो समान विगरें भी डो सकती है और थोड़ा नॉर्मली आप भूम भी सकते हो इस पर है बागे आपको किसी भी गाड़ी का अपने सिटी का उन रूप्राई जानना है तो कमेंट सक्षन में लिग देना अपने गाओं का नाम और गाड़ी का नाम मैं जरूर रिप्लाई कर दूँगा चलो वीडियो देखने के लिए आपका धन्वाह थैंक्यू सो मच भाईयो दिल से जैन सभी को